Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. आज हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं आपका Cournot model. Cournot model, Bertrand model, Stackelberg model. ये तीन मॉडल है, तीनों ही इंपॉर्टेंट है। थ्योरी प्लस इनके जो NUMERICAL है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसमें COURNOT MODEL को कवर करेंगे, साथ ही साथ उसका NUMERICAL कवर करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देख सकते हैं कि इनसे क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो हमने ओलिगोपॉली मार्केट पढ़ी थी। ओलिगोपॉली मार्केट का फीचर क्या होता है कि उसमें फ्यू सेलर होते हैं। तो ओलिगोपॉली मार्केट का ही केस है ड्यूओपॉली। ड्यूओपॉली क्या होता है, जिसमें टू सेलर होते हैं। तो उसी के ये पार्ट है COURNOT MODEL, BERTRAND MODEL, जहाँ दो फर्म होती हैं, ठीक है। अब पहले अब हम COURNOT MODEL को डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में स्टेकलबर्ग मॉडल को, फिर बर्ट्रेंड मॉडल को, ठीक है। तो देखते हैं COURNOT MODEL होता क्या है। COURNOT MODEL COURNOT था, इकोनॉमिस्ट था, उसके नाम पे पड़ा था इसका। आप इसके बारे में जो डिटेल है कि भाई क्या इसका जो उसका ईयर है, ठीक है, कब दिया था, किसने दिया था, ठीक है, COURNOT नाम था उनका इकोनॉमिस्ट का, तो उन्होंने दिया था, तो आप वो सर्च कर लेना, ठीक है। तो जो मेन मेन चीज़ है वो मैं आपको बता रही हूँ इसके अंदर। तो COURNOT MODEL is an example of oligopoly model in which firms are assumed to determine their output simultaneously while determining their output. Each firm assume that output firm produced by other firm remain constant. Accordingly, each firm determine its own best response curve. देखो भाई, इसके अंदर क्या है, COURNOT MODEL क्या होता है कि इसके अंदर जब दो फर्म होती हैं, ठीक है, COURNOT MODEL में दो फर्म हम मान के चलते हैं और दोनों फर्म क्या करती हैं, अपना आउटपुट एक साथ डिटरमाइन करती हैं। साइमल्टेनियस के मतलब, साइमल्टेनियसली का मतलब क्या होता है कि एक साथ, एक ही समय पर। लेकिन जब वो अपना आउटपुट डिटरमाइन करती है तो वो ये सोच के चलती है कि जो दूसरी वाली फर्म है कि उसका आउटपुट कांस्टेंट है, ठीक है, उसके आउटपुट में कोई चेंज नहीं आ रहा है। दोनों डिटरमाइन एक साथ करती है, पर वो ये मान के चलती है कि दूसरे वाले का क्या है, आउटपुट कांस्टेंट है। तो दोनों फर्म अपना बेस्ट रिस्पॉन्स, अ, डिटरमाइन करने की कोशिश करती है, ठीक है, जिसे हम रिएक्शन कर्व भी कहते हैं। तो फर्स्ट फर्म का रिएक्शन कर्व इस तरीके से है, ठीक है। प्रॉफिट क्या होता है, T R minus T C होता है। अब देखो रिएक्शन कर्व क्या है और best response curve represent profit maximising output. तो ये क्या शो करता है कि भाई उनका वो आउटपुट जो उनका प्रॉफिट मैक्सिमाइज करेगा, तो इसीलिए इसको क्या बोला गया है, बेस्ट रिस्पॉन्स कर्व भी बोला जाता है और रिएक्शन कर्व भी बोला जाता है। Produce by a firm form for a given level of output produce by other firm, ठीक है, कि भाई वो उस लेवल, उस आउटपुट को, अ, चूज करते हैं कि भाई उनका जो क्या हो, प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो, ठीक है। The intersection of reaction curve determine output simultaneously. अब जब दोनों फर्म अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन आउटपुट फाइंड कर रही हैं तो वो जहाँ पे दोनों का रिएक्शन कर्व इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है, जहाँ पे दोनों का रिएक्शन कर्व इंटरसेक्ट करेगा तो वो क्या कहलाता है, नैश इक्विलिब्रियम कहलाता है, ठीक है। जैसे ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहाँ पे फर्म वन की क्वांटिटी है, यहाँ फर्म टू की क्वांटिटी है, ठीक है। ये फर्म वन का रिएक्शन कर्व है, ठीक है, और ये फर्म टू का रिएक्शन कर्व है। तो जहाँ जहाँ ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये क्या कहलाता है? नैश इक्विलिब्रियम कहलाता है, ठीक है। चलिए अब NUMERICAL देख लेते हैं। देखो हमें market demand function P equal to thirty minus Q दे रखा है, Q Q one plus Q two. अब हमें पता कैसे चलेगा कि ये COURNOT MODEL का है, BURTON MODEL का है, STACKELBERG MODEL का है। तो देखो if firms are producing good without any cost, यहाँ कॉस्ट नहीं दे रखी है तो यहाँ पे जो टी सी है वो क्या है, ज़ीरो है। Then calculate price, quantity and their individual profit when both firms determine their output. Last में क्या लिखा है कि जो दोनों फर्म हैं वो अपना आउटपुट एक साथ डिटरमाइन कर रही हैं, तो इससे हमें पता लग रहा है कि यहाँ पे कौन सा मॉडल है, ये COURNOT MODEL है, ठीक है, कि एक साथ दोनों फर्म जो हैं वो अपना आउटपुट डिटरमाइन कर रही हैं। और सेकेंड पार्ट में क्या पूछा है, calculate price, quantity and profit if firms collude, ठीक है। अब देखो मैंने आपको बेस्ट रिस्पॉन्स कब बताया था, T R minus T C, लेकिन यहाँ पे देखो हमें ध्यान रखना है कि विदाउट एनी कॉस्ट लिखा है, तो यहाँ पे हमारा जो कॉस्ट है वो ज़ीरो है। ये चीज़ का ध्यान रखना कि हमें कॉस्ट गिवन है या नहीं है, ठीक है। देखो तो प्राइस डिमांड फंक्शन क्या दे रखा है हमें, थर्टी माइनस क्यू, वो हमने लिख लिया। प्रॉफिट होता T R minus T C, T C तो यहाँ है ही नहीं तो ज़ीरो है, ठीक है। आप लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, तो मैंने डायरेक्ट टी आर लिखा है। अब टी आर का फॉर्मूला क्या होता है, कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ, total revenue P into Q होता है। अब यहाँ हमें क्यू क्या दे रखा है इन्होंने, पहले हमने पुट कर लिया, देखो क्या Q thirty minus Q, P की जगह क्या लिया थर्टी माइनस क्यू, और क्यू का क्यू है, ठीक है, ये नहीं है, इसको मत देखना, ठीक है। Thirty minus Q into Q, अब क्यू की मल्टीप्लाई होगी किससे, पूरे ब्रैकेट से होगी, पर उससे पहले जो ये क्यू है, ठीक है, हमें क्यू की वैल्यू क्या दे रखी है, Q one plus Q two, और यहाँ हम किसकी बात कर रहे हैं, फर्म वन की बात कर रहे हैं, तो बाहर वाला जो क्यू रहेगा, ठीक है, बाहर वाला जो क्यू रहेगा वो क्या रहेगा, क्यू वन रहेगा, ठीक है। जब हम सेकंड फर्म की निकालेंगे तो बाहर वाला क्यू रह, क्या रहेगा, क्यू टू रहेगा, ठीक है। तो भाई देखो अब हमने क्या करा, thirty Q one, thirty into Q क्या हो गया, क्यू वन, ये माइनस का है तो ये माइनस क्यू वन हो गया, और क्यू वन की क्यू वन से हुई तो क्या हो गया, क्यू वन स्क्वायर, ठीक है। ये ऐसे है थर्टी माइनस, देखो पहले ब्रैकेट खोल लिया, Q one minus Q two हो गया, और बाहर क्या है, क्यू वन है, ठीक है। अब क्यू वन की मल्टीप्लाई थर्टी से हुई, कितना आ गया, thirty Q one, Q one की मल्टीप्लाई क्यू वन से हुई Q one square, Q one की क्यू टू से हुई क्यू वन क्यू टू, समझ में आया। अब हम इसको डेरिवेट करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, क्यू वन के रिस्पेक्ट में, ठीक है, क्योंकि हम फर्म वन का लेके चल रहे हैं अभी।
तो क्यू वन है तो वो क्यू वन वन हो जाएगा, थर्टी आ गया। यहाँ क्यू वन का स्क्वायर है भाई, पावर वाला मैंने कितनी बार बता चुके हैं कि पावर आगे आ जाएगी, टू क्यू वन हो गया, ठीक है। और पावर में से वन माइनस कर देते हैं तो क्यू वन की पावर वन रहेगी तो टू क्यू लिख दिया हमने डायरेक्ट। अब यहाँ पे क्यू वन क्यू टू है तो क्यू वन तो वन हो जाएगा, Q two as it is आ जाएगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है। अगर Q one plus Q two होता और क्यू वन के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ये ज़ीरो हो जाता और यहाँ क्या आ जाता वन, लेकिन ये मल्टीप्लाई में तो क्यू वन की जगह वन हो जाएगा और Q two as it is आ जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ कैसे सॉल्व करा है अभी इन्होंने, हमें किसका रिस्पॉन्स कर निकालना है, बेस्ट रिस्पॉन्स का, फर्म वन का। तो हमने क्या करा, थर्टी माइनस क्यू टू को यहीं रहने दिया और टू क्यू को लेफ्ट साइड ले गए, सॉरी राइट साइड ले गई, माइनस का तो इधर आके प्लस का हो गया। अब ये थर्टी माइनस क्यू टू, ये मल्टीप्लाई में टू है और ये नीचे आ गया डिनोमिनेटर में, समझ में आया। ये टू यहाँ मल्टीप्लाई में था, इधर आके डिवाइड में हो गया, तो ये वही चीज़ लिखी है ये, ठीक है। अब ये टू को सेपरेटली हमने दोनों के नीचे लिख दिया, ठीक है, एक बार थर्टी को के नीचे लिख दिया और एक बार क्यू टू के टू के नीचे लिख दिया, ठीक है। तो टू से थर्टीन थर्टी कट गया कितने पे, फिफ्टीन पे, तो ये आ गया बेस्ट रिस्पॉन्स कर्व किसका, क्यू वन का, कि भाई ये वाला आउट इस वाले लेवल पे उसका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा फर्म वन का। अब आ गई फर्म टू की बारी, तो भाई कॉस्ट यहाँ नहीं दे रखी तो टी आर लिया, तो यहाँ पे पी इंटू जो क्वांटिटी है वो क्यू टू है, ठीक है। डिमांड फंक्शन तो एक ही है, पुट कर दिया, लेकिन क्यू क्या आएगा, Q one plus Q two, तो क्योंकि दोनों फर्म एक साथ अपना क्या डिटरमाइन कर रही हैं आउटपुट, ठीक है। फिर वही सिमिलरली हमने क्या करा, मल्टीप्लाई करा, क्यू टू की थर्टी से करी, थर्टी क्यू टू, ये माइनस का साइन था, माइनस आ गया, ब्रैकेट ओपन है, क्यू टू की क्यू वन से क्यू वन क्यू टू, फिर ये माइनस है ये प्लस है तो ये माइनस हो गया, ठीक है। क्यू टू की क्यू टू से क्यू टू स्क्वायर, ठीक है, क्यू टू स्क्वायर। अब किसके रिस्पेक्ट में हम डेरिवेट करेंगे, क्यू टू के रिस्पेक्ट में डेरिवेट करेंगे, तो ये क्यू टू है थर्टी हो गया, क्यू वन क्यू टू में से क्या क्यू टू वन हो जाएगा, Q one as it is आ जाएगा, यहाँ पे पावर है टू क्यू टू की, टू आगे आ जाएगा और Q two as it is. Clear हुआ। अब वही चीज़ हमें यहाँ क्यू टू की वैल्यू निकालनी है, तो हम क्यू टू को कहाँ ले जाएंगे, राइट साइड ले जाएंगे, ठीक है। फिर टू कहाँ आ जाएगा, नीचे, वही thirty minus Q one equal to two Q two, तो क्या हो गया thirty minus Q one upon में two equal to Q two. Clear हुआ। तो अब इसकी वैल्यू क्या आ गई है, फिर टू को सेपरेटली दोनों के नीचे रख दिया तो ये आ गया। क्लियर हुआ। अब देखो एलिमिनेशन मेथड यूज़ करना है, हमारा बेस्ट रिस्पॉन्स कर फर्स्ट फर्म का क्या आया था, ये fifteen minus Q two by two equal to Q one, ठीक है। अब सेकेंड फर्म का क्या आया था, ये आया था fifteen minus Q one by two equal to Q two. अब एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करेंगे, दोनों का रिस्पॉन्स कर्व लिख लिया हमने, ठीक है। अब साइन चेंज कर देंगे, ये प्लस का है तो ये माइनस का हो गया, ये माइनस का है तो ये प्लस का हो गया, ये प्लस का है तो माइनस का हो गया। अब ये दोनों क्या हो गए, कैंसिल आउट हो गए, ठीक है, कैंसिल आउट हो गए आपके फिफ्टीन फिफ्टीन। अब ये जो क्यू वन बाय टू है ये अब आपका प्लस का हो गया, क्योंकि अब इनके साइन चेंज हो चुके हैं। तो हमने Q one by Q two यहाँ लिख दिया। फिर क्या है, इसका साइन क्या है, माइनस का है, क्यू टू बाय टू लिख दिया, ठीक है। और क्यू वन क्यू टू अब किसका है, माइनस का है, तो क्यू वन जो प्लस वाला उसे पहले लिखा फिर माइनस वाला, ठीक है। सिंपल एलसीएम लिया, एलसीएम कितना आ गया टू, ऊपर एज इट इज़ आ जाएगा। एलसीएम लेना तो आप सभी को आता होगा, ठीक है। अब हमने क्या करा, क्यू वन वाले एक तरफ ले लिए, क्यू टू वाले एक तरफ ले लिए, ठीक है। तो टू क्यू टू में से क्यू टू गए क्यू टू, क्यू वन में से क्यू वन गए, टू क्यू वन में से क्यू वन गए क्यू वन। तो इसका मतलब quantity of one equal to आ गई क्वांटिटी ऑफ टू। समझ में आया? देखो अब ये आ गया, हम क्या करेंगे, हम दोनों, हमें दोनों की वैल्यू निकालनी है, क्यू वन क्यू टू क्या होगा इक्वल। तो किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, चाहे फर्स्ट में पुट कर दो चाहे सेकंड में पुट कर दो। हमने फर्स्ट में पुट करा, ठीक है। तो हमने क्यू टू की जगह क्या लिख दिया, क्यू वन लिख दिया, ठीक है। यहाँ क्या था, फर्स्ट इक्वेशन में क्यू टू था, आप आगे देखोगे साथ साथ नोट करते जाना क्वेश्चन तो समझ में आ जाएगा। यहाँ क्यू टू था, लेकिन हमने क्यू वन की क्यू टू की जगह क्या लिख दिया, यहाँ क्यू वन लिख दिया, ठीक है। तो ये क्यू वन यहाँ माइनस में था, ठीक है, तो ये क्यू उसके पास जाके किसमें हो गया, प्लस में हो, सॉरी क्यू वन एक वन है, ठीक है, बाय टू। तो अब हम इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आ गया टू, ये आ गया two Q one plus Q one, तो टू और वन कितने हो गए थ्री, तो ये आ गया three Q one by two. समझ में आया? ये मल्टीप्लाई का थ्री है, नेक्स्ट स्टेप में आके किस कहाँ आ जाएगा, डिवाइड में, और टू चला जाएगा फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई में। देखो ये आया आपका fifteen equal to three Q one by two, तो टू गया फिफ्टीन के पास कितना हो गया थर्टी, और थ्री आ गया डिनोमिनेटर में। सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई है, ये सब तो हमें आता ही है। ये कितना आ गया कट के, सॉरी टेन पे, ठीक है, थ्री टेन जा थर्टी। क्लियर हुआ? तो क्यू वन की वैल्यू कितनी आ गई टेन, तो क्यू टू भी कितना हो जाएगा टेन। क्यों हो जाएगा, क्योंकि क्यू वन और क्यू टू क्या है, इक्वल है। क्लियर हुआ? अब देखो, अब हमें प्राइस निकालना है भाई, प्रॉफिट निकालना है। हमसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रॉफिट भी निकालना है, प्रॉफिट के लिए हमें प्राइस चाहिए, क्वांटिटी तो आ गई, अब प्राइस निकालेंगे। तो प्राइस के लिए क्या है, डिमांड फंक्शन क्या था, thirty minus Q, Q one plus Q two लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि दोनों फर्म एक साथ अपना आउटपुट डिटरमाइन कर रही हैं। तो टेन प्लस टेन और टेन प्लस टेन कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्टी माइनस ट्वेंटी कितना आ गया टेन। तो हमारा प्राइस कितना आ गया टेन आ गया। प्रॉफिट क्या होता है भाई, P into Q, P into Q होता है, ठीक है, प्रॉफिट वैसे तो T R minus T C होता है, लेकिन यहाँ टी सी गिवन नहीं है। टी सी गिवन होता तो टी सी यहाँ माइनस होता। ठीक है, ये ध्यान रखना, टी सी अगर यहाँ होता तो पी क्यू में से टी सी माइनस होता, लेकिन यहाँ पे हमें टी सी कॉस्ट गिवन नहीं है। तो आप न्यूमेरिकल्स देखना कि इसके जैसे कौन से और न्यूमेरिकल आए हुए हैं तो उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करना। मेरे को टाइम मिलेगा तो मैं सॉल्व करवा दूँगी, ठीक है, लेकिन मेरे को आपको बस एक बार मेथड क्लियर करना था, वो मैं इसके थ्रू कर रही हूँ आपको। तो भाई प्राइस भी टेन आया, क्वांटिटी वन भी टेन आई, तो ये हंड्रेड आ गया। प्राइस तो सेम ही है, क्वांटिटी
भी इसकी भी टेन आई तो हंड्रेड आ गया, दोनों का प्रॉफिट कितना आ गया? हंड्रेड। अब उसने सेकेंड पार्ट में बोला था कि फर्म्स कोल्यूड हो रही हैं, कोल्यूड मतलब क्या हो रही है? मर्ज हो रही हैं, मिल गई हैं दोनों, ठीक है। तो मर्ज हो गई हैं तो दोनों का आउटपुट एक ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास वो तो है नहीं, क्या कॉस्ट नहीं है, ये तो T R minus T C होता भाई, जो कॉस्ट फंक्शन दे रखा होता वो हम यहाँ लिखते हैं, उसमें क्यू की वैल्यू पुट करते हैं और जो वैल्यू आती वो पी क्यू में से माइनस हो जाती, ठीक है। लेकिन यहाँ हमारे पास है ही नहीं, तो thirty minus Q into Q, तो क्यू की मल्टीप्लाई थर्टी से थर्टी क्यू, क्यू की क्यू से क्यू स्क्वायर, ठीक है, ये इसका स्क्वायर है। तो अब हम क्या निकालेंगे, एम आर निकालेंगे, ठीक है। अब हम क्या निकालेंगे, मार्जिनल रेवेन्यू निकालेंगे। मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है, टी आर का डेरिवेटिव, तो क्यू हट जाएगा, थर्टी आ गया, पावर आगे आ जाएगी, ये टू क्यू हो गया, क्लियर हुआ, ठीक है। अब M R equal to M C, ठीक है, M R equal to M C, M C यहाँ क्या है भाई, जब टी सी ही ज़ीरो है तो जो मार्जिनल कॉस्ट होगी वो भी क्या हो जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि मार्जिनल कॉस्ट टी सी का डेरिवेटिव होता है, ठीक है। तो marginal value thirty minus T Q आया, तो यहाँ पे जो क्वांटिटी आ गई मर्ज हो गए,
तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कंडीशन तो हमें निकालनी पड़ेगी ना, क्वांटिटी तो निकालनी पड़ेगी यहाँ दोबारा से, क्योंकि अब मर्ज हो गई हैं इसीलिए। तो फिफ्टी आ गई वैल्यू, कैसे आई फिफ्टी भाई, ये टू क्यू है, थर्टी इक्वल टू ये ज़ीरो है इधर, ये आ गया प्लस में, और ये कैंसिल आउट होके कितना आ गया फिफ्टीन क्यू, क्लियर हुआ, ठीक है। तो और प्राइस कितना आ जाएगा, हमें क्या फंक्शन दे रखा है, demand function thirty minus Q दे रखा था डिमांड फंक्शन, ठीक है। तो प्राइस की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी माइनस फिफ्टीन, तो कितनी आ गई, फिफ्टीन ही आ गई, समझ में आया। अब प्रॉफिट निकाल दिया भाई, जब दोनों फर्म कल्यूड हो जाएंगी, मिल जाएंगी, तो जो उनका प्रॉफिट होगा मैक्सिमाइज वो कितने पे, कितना होगा, two hundred twenty five. I hope अब आपको COURNOT MODEL में किस तरीके से आपको, अ, बेस्ट रिस्पॉन्स कर्व के थ्रू आपको क्वांटिटी और, अ, प्राइस निकालना है, साथ ही साथ उनका प्रॉफिट निकालना है, वो आप ध्यान रखिएगा अब कैसे निकालना है। और ये ध्यान रखना है कॉस्ट भी गिवन होगी तो प्रॉफिट में से कॉस्ट माइनस होगी, हाँ ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि ये क्वेश्चन में नहीं थी कॉस्ट, ठीक है। तो अगर ऐसा आगे कॉस्ट वाला क्वेश्चन आएगा तो वो मैं ज़रूर कराऊंगी आपको। इतने आप इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.